सब्सक्राइब कर आए आख बंद करके अपने उस सैनिकों को सिपाईयों को जो हमारे लिए हमारे देश की रक्षा के लिए देश उन एकता और खंडता के लिए जिनकी हर समय एकी बात है मन में कि देश पहले इंडिया फर्स्ट उन सब के लिए जिनकी आज शाहदत हुई है जिनको बेगुना मरा गया है जिनकी जान ले ली गई है उन सब के लिए आईये हम करें शान्ती की प्राभना और साथी साथ उन परिवारों ने जिनोंने अपने लाल को खोया है उन पत्मियों ने उन माताओं ने उन भेनों ने जिनोंने अपने परिवार के प्रियजन को खोया है उन सब के लिए भगवान से प्रार्थना है कि प्रभू उन्हें शक्ति प्रदान करें और जितने भी हमारे सैनिक हैं उन सहां को भरोसा दिलाना चाहते हैं कि पूरा देश आपके साथ है भरोसा टाम हाहते हैं ब Demand कि पूरा दे हैं至 आपके साथ को देऊ हैं आपके साहते हैं आपके साना तॉहँ कि अगzyka अ मल भरोसा को पृरा, यार थतुए कि झुछ讲 से लRed एपके साह्ं कि भतना है कर दो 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 आविक कर दो कर दो क्युंग कर दो मिल्सार वेरीक कर दो जो। जाज़ जाज़ उकाटों नाज़ जाज़ जारा जाज़ झाल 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 सबसे पहले मैं पुलवामा के आतंकी हमले में सहीद जवानों को आदर पुर्वक सद्धांजली अर्पित करता हूँ उन्होंने देश की सेवा करते हुए अपने प्राण न्योचावर किये हैं दुख की इस गड़ी में मेरी और हर भारतिय की सम्वेदनाएं उनके परिवार के साथ है इस हमले की वज़े से देश में जितना आक्रोश है लोगों का खून खौल रहा है ये मैं भली भाती समझ पा रहा इस समय जो देश की अपेच्छाएं है कुछ कर्ग गुजरने की भावना है वो भी स्वाभाविक है हमारे सुरक्षाबलों को पूर्ण स्वतंत्रताग दे दी गई है हमें अपने सैनिकों के शार्य पर उनकी बहदूरी पर पूरा भरोसा है मुझे पूरा भरोसा है कि देश भक्ती के रंग में रंगे लोग सही जानकारिया भी हमारी एजन्सियों तक पहुचाएंगे ताकि आतं को कुछलने में हमारी लडाई और तेज हो सके मैं आतं की संगठुनों को और उनके सरपरस्तों को कहना चाहता हूँ कि वे बहुत बड़ी गल्ती कर चुके हैं बहुत बड़ी कीमत उनको चुकानी पड़ेगी मैं देश को भरोसा देता हूँ कि हमले के पीशे जो ताकते हैं इस हमले के पी जो भी गुनेगार है उन्हें उनके किये की सजा अवश्य मिलेगी जो हमारी आलोचना कर रहे हैं उनकी भावनाओं का भी मैं आदर करता हूँ उनकी भावनाओं को मैं भी समझ पाता हूँ और आलोचना करने का उनका पुरा अधिकार भी है लेकिन मेरा सभी सात्यों से अनरोध है कि ये वक्त बहुती संवेदंसिल और भावपल है पक्षमें या भी पक्षमें हम सब राजनीतिक छीटा कसी से दूर रहें इस हमले का देश एक जुट होकर के मुकाबला कर रहा है देश एक साथ है देश का एक इस्वर है और यही विश्व में सुनाई देना चाहिए तोंकि लडाई हम जीतने के लिए लड़ रहे है कर दो